आदिल खान जी, मैं आपसे शुरुआत कर रही हूं जिसे आप टीवी के प्राइम टाइम की नौटंकी बता रहे हैं और जिन क्राइम ब्रांच के पुलिस अफसरों को आप डरे हुए बता रहे हैं, वो डरे हुए पुलिस वाले आप ही की तो मदद करने आए थे। आपने गंभीर आरोप लगाए, बीजेपी आपको तोड़ रही है, दे दीजिए सबूत, एक्सपोज करिए इनका चेहरा।
देखिए प्राची जी, 2014 के अंदर भारतीय जनता पार्टी दिल्ली प्रदेश के उपाध्यक्ष शेर सिंह डागर थे। उनको हमने सबूत के साथ, वीडियो के साथ पुलिस को दिया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था। मैं पूछना चाहता हूं क्राइम ब्रांच के आकाओं से कि उस पर आपने क्या किया? शेर सिंह डागर को जेल हुई, क्या पूछताछ हुई, क्या चार्जशीट हुई? और दूसरी बात यह है कि देखिए, हम इसका भी सबूत दे देंगे। आज आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, आप अपना कैमरा लेकर के घूम जाइए देश के किसी भी राज्य में, जो गैर राजनीतिक लोग हैं वो भी बता देंगे कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से पूरे देश में ऑपरेशन लोटस करके सरकारों को तोड़ती है, विधायकों को खरीदती है और सरकारों को गिराती है। और बहुत, ये कोई नई बात नहीं है, किसी से छुपी हुई बात नहीं है। आप देखिए, मैं बता रहा हूं, उनसे जाकर शहजाद पूनावाला जी भी पूछ लें और दिल्ली पुलिस भी जाकर उनसे पूछताछ कर ले और इनके आका भी उनसे पूछ लें।
आपसे ना पूछें,
2016 के अंदर उत्तराखंड में 9 कांग्रेस के विधायक,
अच्छा आपसे ना पूछें, आप जो इतने बड़े बड़े दावे, प्रेस कॉन्फ्रेंस, ट्वीट करते हैं, एक मिनट आदिल जी, आप इतने बड़े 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 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, आपके नेता सोशल मीडिया पर लिख रहे थे, अब जब आ गई पुलिस आपके पास ये पूछने के लिए कि बताइए वो कौन लोग हैं जो आपके नेताओं को तोड़ना चाहते हैं, आपके विधायकों को 25 करोड़ रुपए में खरीद रहे हैं, तो ये क्या, इसमें क्या गुनाह कर दिया क्राइम ब्रांच ने?
हमसे भी पूछे, मैं, मैं बता रहा हूं, नहीं मैं, मैं तो
मदद ना करे आपकी?
नहीं, हम कह रहे हैं कि हम बता तो रहे हैं किससे पूछना, आप जाइए पूछिए, हम मना थोड़े कर रहे हैं। आप पूछिए, 2016 में उत्तराखंड के अंदर 9 कांग्रेस के विधायक को तोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया गया। ये वही लोग थे जो हमारे विधायकों से संपर्क कर रहे थे। 2019 के अंदर गोवा में 14 कांग्रेस के एमएलए को तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराकर वहां की सरकार गिराकर सरकार भाजपा की बनाई गई। वही लोग थे जो हमसे संपर्क में थे। कर्नाटक के अंदर 2019 में जेडीएस और बीजेपी के 17 एमएलए तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराकर बीजेपी की सरकार बनाई गई। ये वही लोग थे।
जी,
एमपी के अंदर 2020 में किसने नहीं देखा किस तरीके से 29 कांग्रेस के विधायक तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराए गए, ये वही लोग थे।
मैं ये सुन चुकी हूं, अभी अभी आपके नेता को मैंने सुनवाया है, आपकी मंत्री जी को मैंने सुनवाया है। मैं मैं इससे आगे निकलकर आपसे आदिल खान जी ये जानना चाह रही हूं कि आप सबूत देने में किस बात से बच रहे हैं?
महाराष्ट्र में,
आप बार बार कहते हैं कि उनसे पूछें, इनसे पूछें, तो क्या दिल्ली की क्राइम ब्रांच, अभी तक तो चलिए ईडी जो कर रही थी वो गैरकानूनी था, कोर्ट में चला गया मामला, अब क्या क्राइम ब्रांच भी या दिल्ली पुलिस भी आपसे पूछकर काम करेगी कि आपके इशारे पर काम करेगी कि जाइए इनसे पूछिए, जाइए उनसे पूछिए, हमसे ना पूछें, हमने आरोप लगा दिए, हमारी अब कोई जिम्मेदारी नहीं है?
अरे हम देखिए प्राची जी, पिछले तीन दिनों से जो भारतीय जनता पार्टी द्वारा संचालित दिल्ली के अंदर क्राइम ब्रांच नौटंकी कर रही है, वो सबने देखा है।
हम्म।
वो हमने समन देखा और आपने भी देखा, जो जो चिट्ठी दी है वो आपने भी देखा और हमने भी देखा है।
देखिए।
ना उस पर कोई एफआईआर का जिक्र है, ना उस पर कोई समन है, वो एक सिंपल सी चिट्ठी है जो देकर गई है। और किस तरीके से पहले क्राइम ब्रांच की टीम पहुंचती है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के लोग मीडिया के लोगों को भेजते हैं। आपने देखा कि कल हमारे एक वरिष्ठ पत्रकार प्रवक्ता ने, जैस्मिन शाह जी ने जब क्राइम ब्रांच से पूछा कि भैया बताओ कौन सी चिट्ठी लाए हो जो आपको सीएम साहब के हाथ में ही देना है, तो बोलते हैं जी मीडिया के सामने बात नहीं करेंगे।
हम्म।
इससे साफ जाहिर है कि जिस पुलिस को दिल्ली के अंदर क्राइम को रोकना था वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की तरह काम करने लगती है।
सब पर बात करेंगे लेकिन सबूतों पर बात नहीं करेंगे आदिल खान जी। मैं तो सर देखिए, सर एक मिनट आदिल जी।